हेलो एवरीवन, welcome, स्वागत है आप सभी का। आज से आप सभी का कंप्यूटर के थ्योरी, जो कंप्यूटर का परिचय है, कंप्यूटर के जितने भी थ्योरी हैं, उसके बाद जस्ट हम आगे उसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे। तो जिनको भी कंप्यूटर के बारे में कुछ भी नहीं जानकारी है, वे आप इस वीडियो को देखिए एंड इस क्लासेस को अटेंड कीजिए। हर एक क्लास को आपको कंप्यूटर के बारे में पूरा अच्छे से जानकारी हो जाएगा। साथ ही इससे जुड़ी कोई भी प्रश्न आता है आप आसानी से उसे बना लेंगे। यहाँ पर कोई भी प्रश्न नहीं छूटने वाला है आप सबका। कंप्यूटर में पूरा सभी टॉपिक को हम कवर करेंगे इंग्लिश और हिंदी में। हमें कंप्यूटर के बारे में कुछ नॉलेज है तो मैं आप सबको कभी अच्छा नॉलेज दे सकता हूँ, अच्छे से बता सकता हूँ। तो चलिए आज के इस वीडियो में जानते हैं कि कंप्यूटर के परिचय क्या है और इससे जुड़ी क्या-क्या सवाल बनते हैं। एक एक क्वेश्चन आपको पॉइंट को ध्यान देते रहना है, तब जाके आप अच्छे से इसमें स्कोर कर पाएंगे। क्योंकि अभी के एग्जाम में देख सकते हैं कि आपको हॉस्टल वार्डन हो चाहे अलग-अलग जो वैकेंसी है निकलते हैं, हॉस्टल वार्डन में कंप्यूटर का बहुत ही ज़्यादा रोल, मतलब कंप्यूटर का बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो आपको ये सब चीज़ें फोकस करना होगा। इसमें हम पहला टॉपिक लिए हैं कंप्यूटर का परिचय। क्या है कंप्यूटर का परिचय, इसके बारे में जानते हैं। तो देखिए, सबसे पहले कंप्यूटर के सभी पॉइंट को आप ध्यान दे दीजिएगा। यहाँ पर जो भी क्वेश्चन बनाया जा रहा है इसी में से जुड़ी हुई क्वेश्चन पूछ दिया जाता है। तो अक्सर मैं लास्ट में क्वेश्चन करूँगा क्विज, और यहाँ पर मैं उसको थ्योरी भी पढ़ूंगा। देखिए कंप्यूटर क्या है। अक्सर लोग सोचते हैं कि कंप्यूटर एक सर्वशक्तिमान सुपरमैन की तरह है, लेकिन ऐसा नहीं है। परंतु ऐसा नहीं है। यह केवल एक स्वचालित मतलब ऑटोमेटिक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो गति से कार्य करता है। किससे? गति से कार्य करता है और गलती नहीं करता है। ये क्या करता है? गलती नहीं करता है। इसकी क्षमता सीमित है। यह अंग्रेजी शब्द कंप्यूट, यहाँ पर देख लीजिए C O M P U T E, compute से बना है, जिसका अर्थ क्या होता है? गणना करना होता है। ठीक है, गणना करना होता है कंप्यूटर का अर्थ होता है। इसे हिंदी में क्या कहते हैं? तो संगणक कहते हैं। यहाँ पर सभी को पता है, संगणक कहते हैं हिंदी में इसे। इसका उपयोग कहाँ होता है? इसके उपयोग बहुत सारे सूचनाओं को प्रोसेस करने तथा इकट्ठा करने के लिए होता है। बहुत सारे सूचनाओं को क्या करते हैं? प्रोसेस करते हैं और इकट्ठा करते हैं। क्या जानकारी को, जो भी सूचना है उसको इकट्ठा करते हैं। आगे है कंप्यूटर एक यंत्र है जो डेटा को क्या करता है? ग्रहण करता है। वह इसे सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम के अनुसार किसी परिणाम के लिए प्रोसेस करता है। यहाँ पर सभी पॉइंट को ध्यान देते जाइए सभी लोग। यहाँ पर देखिए, इसमें देखिए कंप्यूटर एक यंत्र है जो डेटा ग्रहण करता है, वह इसे सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम के अनुसार किसी परिणाम के लिए प्रोसेस करता है। यहाँ पर तो कंप्यूटर को कृत्रिम बुद्धि की संज्ञा दी जाती है। यहाँ पर कृत्रिम बुद्धि, इसकी स्मरण शक्ति मनुष्य की तुलना में काफ़ी उच्च होता है। स्मरण शक्ति उच्च होता है, यहाँ पर बताया जा रहा है। आगे देखिए, यहाँ पर दिया है कंप्यूटर संबंधी प्रारंभिक शब्द क्या-क्या होते हैं। जैसे डेटा, कई बार हम यूज करते हैं डेटा शब्द का उपयोग करते हैं। और आगे है यहाँ पर इंफॉर्मेशन, सूचना, ठीक है। तो डेटा का देखिए, अव्यवस्थित आंकड़ा, आंकड़ा या तथ्य, यह प्रोसेस से के पहले की अवस्था है। साधारणतः डेटा जो होते हैं दो भागों में बटा होता है। डेटा का नाम लेते हैं तो दो भागों में बटा होता है। पहला देखिए न्यूमेरिकल डाटा और दूसरा क्या होता है, तो यहाँ देखिए क्या नाम है, तो यहाँ पर देखिए alpha numeric, numeric data, alpha neuro numeric, यहाँ पर देख लीजिए अल्फा न्यूमेरिक डाटा। इस तरह के डेटा अंकों को क्या करते हैं, अक्षरों या चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। जैसे एड्रेस हो गया, मतलब यहाँ पर देखिए अल्फा न्यूमेरिक हो गया यहाँ पर। और जीरो से नौ ये जो होता है, यहाँ पर ये बाइनरी वगैरह पढ़ते हैं तो इसमें मैं पढ़ाऊँगा, आप सबको बताऊँगा कि बाइनरी कैसे होता है। तो जीरो से नौ तक यहाँ पर अंकों का प्रयोग करते हैं, जिसमें कर्मचारियों का वेतन, परीक्षा में प्राप्त अंक, जनगणना, रोल नंबर, अंक गणितीय संख्या आदि इसमें प्रदर्शित किए जाते हैं। तो यहाँ पर समझ गए, इसके बारे में ज़्यादा कोई डिफिकल्ट नहीं था, ये बहुत ईजी है। तो यहाँ पर सारे पैराग्राफ को समझ गए। आगे बढ़ते हैं। आगे सूचना के दिया है तो इन्फॉर्मेशन, इन्फॉर्मेशन में क्या है, अव्यवस्थित डाटा का प्रोसेस करने के लिए प्राप्त परिणाम है जो व्यवस्थित होता है यहाँ पर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। हमने अभी कंप्यूटर के परिचय के बारे में जाना, अब हम कंप्यूटर के विशेषता के बारे में जानते हैं। तो कंप्यूटर के बहुत सारे जो विशेषता है, क्वालिटी है, क्या क्या क्वालिटी है इसके बारे में देखिए। यह तीव्र गति से कार्य करता है, मतलब इसमें समय की बचत होती है। ये त्रुटि रहित, मतलब इसमें कोई भी मिस्टेक नहीं होता है, गलती नहीं करता है ये। और ये स्थायी विशाल भंडारण क्षमता है तो सुविधा करता है, बहुत ही डाटा और सूचनाओं क्या करता है, संग्रहित करता है। यह पूर्व निर्धारित निर्देशों के अनुसार तीव्र निर्णय लेने में सक्षम है। हम इसमें जो भी इनपुट देते हैं वह तुरंत हमें प्रोसेस करके हमें उत्तर दे देता है। आगे पॉइंट क्या दिया है, तो कंप्यूटर का उपयोग कहाँ पर होता है। देखिए कंप्यूटर का उपयोग बहुत सारे क्षेत्रों में होता है, जैसे शिक्षा के क्षेत्र में, वैज्ञानिक अनुसंधान में, रेलवे तथा वायुयान आरक्षण में, बैंक में, चिकित्सा विज्ञान में, रक्षा के क्षेत्र में, प्रकाशन में, व्यापार में, संचार में, प्रशासन में, मनोरंजन में। यहाँ पर इतने सारे चीज़ों में उपयोग होता है। जिनको भी एक भी पता नहीं है वे इन बिंदुओं को देखिए, कंप्यूटर का उपयोग यहाँ पर यूज किया जाता है। आगे देखिए कंप्यूटर के कार्य बताया जा रहा है। कंप्यूटर के कार्य क्या होते हैं, तो देखिए डेटा संकलन, मतलब यहाँ पर होता है डेटा का कलेक्शन करता है, ठीक है, डेटा का संकलन कलेक्शन करता है। और यहाँ पर इसको स्टोरेज करता है, संचयन मतलब जमा करके रखता है, पहले कलेक्ट करता है, इकट्ठा करता है और यहाँ पर स्टोरेज करता है। उसके बाद संसाधन प्रोसेसिंग होता है, क्या होता है, डेटा प्रोसेसिंग होता है, संसाधन होता है। उसके बाद आउटपुट होता है, प्रोसेसिंग के बाद क्या होता है, आउटपुट होता है, ठीक है, आउटपुट। तो डेटा प्रोसेसिंग और इलेक्ट्रॉनिक डेटा प्रोसेसिंग देखिए यहाँ पर दिया हुआ है, क्या है, तो देखिए कंप्यूटर के निर्माण से पहले निश्चित लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए डेटा का संकलन जो होता है, संचयन संसाधन तथा निर्गम, ये ये जो यहाँ पर बताया है संकलन क्या हो गया, कलेक्शन हो गया, संचयन क्या होता है, स्टोरेज हो गया, संसाधन क्या हो गया, प्रोसेसिंग हो गया, और निर्गम, निर्गमन क्या हो गया, यहाँ पर निर्गमन क्या हो गया, ये हो गया आउटपुट हो गया, ठीक है। इसी सबको क्या कहते हैं, डाटा प्रोसेसिंग कहते हैं। ऑब्जेक्टिव में पूछेगा तो हम यहाँ पर लिख देंगे डाटा प्रोसेसिंग। जैसे टेक्नोलॉजी का विकास हुआ, ये सब एग्जाम्पल दिया हुआ है, तो इसे आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए नीचे दिया हुआ है प्रोसेस का विधि क्या होता है डेटा प्रोसेसिंग का। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले अव्यवस्थित डाटा को लिया जाता है, जिसे रॉ डाटा कहा जाता है, R A W raw data कहते हैं। अव्यवस्थित रूप से लेते हैं, जिसका उपयोग निर्णय लेने के लिए होता है। जैसे कंप्यूटर का इनपुट हो गया, प्रोसेस हो गया, आउटपुट हो गया। ये सिद्धांत पर कार्य करता है। पहले इनपुट देते हैं, फिर प्रोसेस होता है, फिर आउटपुट यहाँ पर दिया गया है। अब हम इस यूनिट को पढ़ के हम यहाँ पर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। यहाँ पर तीन यूनिट हम पढ़ते हैं, उसके बाद क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। यहाँ पर दिया है कंप्यूटर सिस्टम क्या है, तो यह उपकरणों का एक समूह होता है, ठीक है, जिसके साथ डाटा मिलकर प्रोसेस करता है, मिलकर डेटा क्या होता है, प्रोसेस होता है। कंप्यूटर सिस्टम में अनेक यूनिट होता है, अनेक इकाइयाँ होती हैं, जिनका उपयोग जो होता है इलेक्ट्रॉनिक डेटा प्रोसेसिंग में होता है। जैसे इनपुट इकाई, इनपुट यूनिट होता है, ये होता है जो इस इनपुट में क्या होगा, इनपुट में जो यूजर हैं वो डेटा को प्राप्त करके क्या करेगा, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट को इलेक्ट्रॉनिक पल्स के रूप में प्रवाहित करता है। मतलब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, क्योंकि ये आपको ऑब्जेक्टिव में पूछा जाएगा। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ये सीपीयू का फुल फॉर्म होता है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट बोलते हैं इसको, सीपीयू को, ठीक है। उसमें इलेक्ट्रॉनिक पल्स के रूप में, यहाँ पल्स के रूप में प्रवाहित करता है। यहाँ पर अपने जो हम इनपुट देते हैं, मतलब हम कुछ डेटा के लिए हम कुछ कमांड देते हैं, तब वहाँ पर इनपुट होता है। जैसे कि एटीएम में जब हम किसी निकासी करने के लिए जाते हैं तो हम क्या करते हैं, पिन नंबर डालते हैं वहाँ पर। तो पिन नंबर जो डालते हैं वो क्या कहलाएगा, इनपुट कहलाएगा, ठीक है। जो कीबोर्ड, कीपैड वहाँ पर दिया रहता है, कीपैड का उपयोग करके हम क्या करते हैं, नंबर डालते हैं, तो वो क्या कहलाएगा, इनपुट यूनिट कहते हैं, ठीक है। एटीएम का चाहे आप कीबोर्ड में टाइप करते हैं, टाइप करते हैं तो वो क्या कहलाता है, इनपुट कहलाता है। और ये आगे है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, यहाँ पर देखिए system central processing unit CPU यहाँ पर दिया हुआ है। यह भी क्या है, एक प्रोसेसर के रूप में है, प्रोसेसर भी है। ये क्या होता है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है इलेक्ट्रॉनिक माइक्रोचिप लिखा है यहाँ पर, जो डेटा को क्या करता है, इंफॉर्मेशन में बदलने का प्रोसेस करता है। देखिए यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक माइक्रोचिप है, तो कंप्यूटर का ब्रेन किसे कहा जाता है, तो सीपीयू कहा जाता है, याद रखिएगा। ये कंप्यूटर सिस्टम के सारे कार्यों को क्या करता है, नियंत्रित करता है तथा यह इनपुट को आउटपुट में परिवर्तित करता है, मतलब रूपांतरित कर देता है। यह इनपुट यूनिट तथा आउटपुट यूनिट से मिलकर पूरा कंप्यूटर सिस्टम बनाता है। इसे भी दो भागों में बांटा गया है। यहाँ से अभी क्वेश्चन बनेगा आपका, जो कि मैं अभी कराऊंगा आप सबको। देखिए arithmetic logic unit A L U बोलते हैं यहाँ पर, इसको याद रखिएगा।
अरिथमेटिक लॉजिक लॉजिक यूनिट बोलते हैं। इसका उपयोग कहाँ करते हैं? अंकगणितीय तथा तार्किक गणना में होता है, तार्किक गणना में होता है। यह अंकगणितीय गणना के जो अंक अंतर्गत होता है, जैसे जोड़, घटाव, गुणा, भाग आदि, ये सब होता है। तो तार्किक गणना के अंतर्गत तुलनात्मक गणना में जैसे यस और हाँ ना इस टाइप से होता है और इस टाइप से होता है, ठीक है। यहाँ पर इन्वर्टेड कॉमा ए यस और नो इस प्रकार से यहाँ पर इसको दर्शाया जाता है। तो अरिथमेटिक लॉजिक यहाँ पर याद रखिएगा यूनिट होता है, जिसके अंतर्गत जोड़, घटाव, गुणा, भाग इत्यादि का तार्किक अध्ययन करते हैं यहाँ पर, ठीक है। तुलनात्मक अध्ययन करते हैं, तुलनात्मक गणना करते हैं। आगे है कंट्रोल यूनिट। कंट्रोल यूनिट क्या होता है? यह कंप्यूटर के सारे कार्यों को नियंत्रित करता है, काम को क्या करता है? नियंत्रित करता है। कंप्यूटर के सारे भाग जो है, जैसे होता है इनपुट होता है, आउटपुट होता है, डिवाइसेस होता है, प्रोसेसर होता है, ये सब गतिविधियों को क्या करता है? तालमेल को बैठाता है, कनेक्ट करता है, नियंत्रित रखता है, कंट्रोल रखता है। नियंत्रण रखना, कंट्रोल रखना, कंट्रोल से ही नाम से स्पष्ट है, नियंत्रण रखना। मेमोरी यूनिट में क्या होता है? ये डेटा में निर्देश करता है, मतलब मेमोरी क्या होता है? डेटा तथा निर्देशों को संग्रहित करता है, संग्रहित करने में प्रयुक्त होता है किसी भी डेटा को, या फिर जैसे निर्देश हम कोई कमांड देते हैं तो उसको संग्रहित करता है। यह दो चीज़ों में बटा होता है, दो वर्गों में, प्राइमरी एंड सेकेंडरी मेमोरी में विभाजित होता है। प्राइमरी में जब कंप्यूटर कार्यशील रहता है, मतलब कार्य करते रहता है, तब वर्तमान में उपयोग हो रहा जो डेटा है उसका जो है तथा निर्देश का संग्रह प्राइमरी मेमोरी में होता है, जो कंटिन्यू चल रहा है। सेकेंडरी मेमोरी क्या होता है? जिसका उपयोग बाद में होता है, बाद में डेटा को रख लिए और उसमें जो डेटा है, जैसे मूवी वगैरह हम कंप्यूटर में डाल के रख लेते हैं, उसको फिर बाद में देखते हैं तो वो क्या होगा? सेकेंडरी मेमोरी मेमोरी कहलाता है। सेकेंडरी मेमोरी का उपयोग करते हैं, उसमें कहलाता है, ठीक है। यहाँ पर बाद में समझ गए, इससे रिलेटेड सवाल हम बनाएंगे तो और अच्छे से समझ में आ जाएगा। आगे देखिए आउटपुट यूनिट दिया है। आउटपुट में क्या होता है? वैसे जो सीपीयू होता है, जैसे यहाँ पर सीपीयू यूनिट से लेकर डेटा को उसे यूजर को समझाने का योग्य, मतलब आउटपुट, मतलब जिसे हम इनपुट डालते हैं तो उसका रिजल्ट जो आता है हमारे सामने वो आउटपुट कहलाता है। प्रोसेसिंग होने के बाद जो है आउटपुट कहलाता है, जैसे मॉनिटर पर शो होता है मॉनिटर, ठीक है। जैसा कि जब हम सुपर मार्केट में बिल देते हैं, बिल अदा करते हैं तो हमें रसीद प्राप्त होता है, ठीक है। एक एग्जाम्पल दिया है यहाँ पर, जो क्या है एक आउटपुट के रूप में है। तो आउटपुट क्या है? जैसे प्रिंटर होता है, प्रिंटर से प्राप्त होता है। जब हम कोई चीज़ टाइप करके, चाहे पेपर में लिख के या फिर जैसे भी उसको हम प्रिंट करते हैं तो हमें जो प्रिंटर प्राप्त होता है प्रिंट से, तो वो क्या कहलाएगा? वो आउटपुट कहलाएगा, ठीक है। बहुत ही ईजी लैंग्वेज में है, तो आप यहाँ तक समझ गए होंगे। चलिए अब इससे रिलेटेड हम सवाल हल करते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है।
तो चलिए अब हम क्विज करते हैं, एमसीक्यू बनाते हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनाते हैं। अब आपके सामने यहाँ पर टॉपिक के अनुसार आप सबको एमसीक्यू बताऊंगा मैं। यह एमसीक्यू अलग-अलग एग्जाम में पूछे जाते हैं, जो कि हमेशा रिपीट रिपीट होते रहते हैं क्वेश्चन। लेकिन यहाँ पर जो हम क्वेश्चन को अच्छे से समझेंगे, जैसा आपने कॉन्सेप्ट अभी पढ़ा कंप्यूटर के परिचय के बारे में, तो उससे जुड़ी हम जितने भी क्वेश्चन कराएंगे सभी इंपॉर्टेंट है और आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ही पढ़ना है आप सबको। चलिए यहाँ पर देखते हैं, सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आप चाहें तो इसका नोट डाउन समझ सकते हैं, नोट डाउन भी कर सकते हैं, जो कि मेन मेन पॉइंट को आपका नहीं समझ रहे हैं तो आप नोट डाउन कर सकते हैं, बाद में इसको पूछ भी सकते हैं। यहाँ पर मैं सभी चीज़ों को क्लियर करूँगा, साथ में डिटेल बताऊँगा, ताकि आप यहाँ से भी आप जानकारी ले सकते हैं। सबसे पहले सवाल को हम पढ़ेंगे अच्छे से और इसको आंसर देने का प्रयास करेंगे। आपके पास तीन सेकंड का समय रहेगा, आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके आंसर देने का प्रयास कीजिएगा। तो सबसे पहले वीडियो को पॉज कर लीजिएगा, उसके बाद तुरंत फिर आंसर दे के आप वीडियो को ऑन कीजिएगा। चलिए यहाँ पर शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर डैश दिया है शुरू में, उसके बाद आगे दिया है एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो डेटा को इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करते हुए प्रोसेस करता है। ठीक है, यहाँ पर देखिए एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो डेटा को क्या करता है, इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करते हुए प्रोसेस करता है। तो क्या है यहाँ पर, प्रोसेसर, कंप्यूटर, केस और स्टाइलस। क्या होगा राइट आंसर, इसको बताने का प्रयास करें। तो यहाँ पर देखिए बिल्कुल सही, यहाँ पर आपका जो है प्रोसेसर आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, प्रोसेसर हो जाएगा। कैसे होगा प्रोसेसर, कैसे होगा, तो यहाँ पर देखिए, देखिए प्रोसेसर क्या है, कंप्यूटर के एक बहुत ही बड़ा अंग है, इसलिए कंप्यूटर को क्या करते हैं, प्रोसेसर जो है इसे कंप्यूटर का मस्तिष्क भी कहा जाता है। ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि क्योंकि कंप्यूटर के भीतर में जो गतिविधि होती है, जो भी एक्टिविटी होती है, वो सब का जो है सारी चीज़ें कौन कंट्रोल करता है, तो प्रोसेसर करता है। इसलिए यहाँ पर प्रोसेसर आपका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, प्रोसेसर ये क्या करता है, जैसे सॉफ्टवेयर हो गया, हार्डवेयर होता है, ये सब के बीच क्या करता है, इंटरप्रिटेशन, मतलब उसके दोनों को कंट्रोल करता है। ठीक है, जैसे हमें प्रोसेस करता है उसके बाद आउटपुट देता है, तो ये डिवाइस के अंदर होता है। जैसे आपने mobile, tablet, personal computer, laptop, CPU ये सब में देखा होगा। तो यहाँ पर प्रोसेसर आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है। समझ गए, आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, अभी आपने पढ़ा कंप्यूटर प्रोसेस द्वारा डैश इंफॉर्मेशन में परिवर्तित किए जाते हैं। यहाँ पर देखिए कंप्यूटर प्रोसेस द्वारा डैश इंफॉर्मेशन में परिवर्तित किया जाता है। कंप्यूटर प्रोसेस द्वारा क्या किया जाता है, नंबर, प्रोसेस, इनपुट, डेटा। क्या होगा राइट आंसर, जैसा अभी आपने, जैसे मैंने अभी थ्योरी में पढ़ाया आप सबको, क्या होगा राइट आंसर यहाँ पर बताने का प्रयास करें। तो देखिए यहाँ पर समझने का प्रयास करें, कंप्यूटर प्रोसेस द्वारा बोल रहा है, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा, वो हो जाएगा आपका डेटा। ठीक है, डेटा, यहाँ पर आपका डेटा जो है ये आपका राइट आंसर हो जाता है। कैसे, देखिए डेटा क्या होता है? डेटा जो है एक स्थान से संग्रहित होने वाला एक है, ठीक है। कंप्यूटर हो या फिर मोबाइल हो, सीपीयू हो, मेमोरी में क्या करता है, स्थान रहता है, ठीक है। मेमोरी में क्या करता है, आ, ये जैसे इंफॉर्मेशन हो गया, प्रोसेस हो गया, डाटा हो गया। डाटा कहाँ पर स्टोर होता है, तो मेमोरी में होता है। जैसे हम किसी भी प्रोग्राम को शुरू करते हैं या फिर हम उसे रोकते हैं तो इसका जो मेन अंदर प्रोसेस होता है वो डाटा के अंदर में हमें जो है बनता है, वो अंदर प्रोसेस होता है। अब हम यहाँ पर मान बात करते हैं कि डेटा जो होता है, डाटा यहाँ पर बोलते हैं उसको, ये जो डाटा शब्द का उत्पत्ति कहाँ हुआ था, तो डाटा शब्द का पहला उपयोग जो हुआ था वो 1940 में हुआ था। कब हुआ था? तो 1940 में हुआ था और यह अंग्रेजी में किया गया था, ठीक है, यहाँ पर अंग्रेजी में किया गया था। तो कब हुआ था? तो 1940 में, आप याद रख लीजिएगा इसको। डेटा शब्द का क्या मतलब है? डेटा शब्द का मतलब है कि जैसे सूचना हो गया, सूचना अभी जैसे मैंने बताया, सूचना हो गया, ज्ञान हो गया, या फिर डाटा, कोई भी डाटा है हमारे दिमाग में क्या डाटा है, आप बोलते रहते हैं डाटा है, तो ये एक कंप्यूटर के शब्द जो है यहाँ पर डाटा जो है ये क्या होता है, एक सूचना होता है। तो पहले के ज़माने के लोग क्या करते हैं, जब कंप्यूटर नहीं था तो क्या करते थे, तो जो किताब में रखते थे डाटा, जो भी वो बोलते हैं वो डाटा ही बोलते हैं उसको, ठीक है। आधुनिक समय में, अभी के समय में देख सकते हैं बहुत सारे डिवाइसेस आ गए हैं, आविष्कार हो गया है, तो डाटा शब्द का उपयोग इनमें किया जा रहा है। आगे देखिए यहाँ पर दिया है एटीएम क्या है, यहाँ पर दिया है एटीएम क्या है। अब हम इसको बनाने का प्रयास करते हैं। यहाँ पर देखिए बैंकों की शाखा है, बैंकों के स्टाफ युक्त काउंटर है, बिना स्टाफ के नकदी देने, ये सभी देखिए। तो एटीएम जानते हैं एटीएम क्या होता है, तो एटीएम जैसे बैंक का ना ये कोई शाखा नहीं है, ठीक है, और ना ही जैसे बैंक में स्टाफ युक्त काउंटर है, ना ही इसमें कोई काउंटर होता है। तो हमारा बच गया ये वाला, तो ये वाला हमारा राइट आंसर हो जाता है। बहुत ईजी था ये वाला, लेकिन देखिए इसको समझने का प्रयास कीजिए कि देखिए एटीएम जो होता है, एटीएम का फुल फॉर्म क्या होता है, अगर पूछ दिया जाए तो एटीएम का फुल फॉर्म क्या होता है, तो उसको बोलते हैं automated trailer, sorry automated teller machine बोलते हैं। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ ए यू टी ओ ऑटो हो गया, M A T E D automated हो गया, उसके बाद टेलर हो गया, T E double L E R हो गया यहाँ पर, और यहाँ पर मशीन हो गया M A C H I N E, ठीक है। यहाँ पर समझ गए, जिसका हिंदी ना, हिंदी में अगर बोलेंगे तो क्या बोलेंगे, ऑटोमेटेड मतलब हो गया स्वचालित, स्वयं, और टेलर मतलब क्या होता है, जैसे गणना करना, टेलर यहाँ पर हो गया गणक, या मशीन का मशीन हो गया। तो ये जो होता है ऑटोमेटिक बैंकिंग मशीन होता है, जहाँ पर कैश पॉइंट होता है, कैश पॉइंट होता है, बैंक पॉइंट होता है, तो ये सब होता है यहाँ पर, ठीक है। आधुनिक समय में अगर हम पीढ़ी की बात करें तो जो है 27 जून यहाँ पर 27 जून उन्नीस सौ सड़सठ में लंदन में बर्कले बैंक ने किया था। सबसे पहला पीढ़ी जो है यूज किया था यहाँ पर उन्नीस सौ सड़सठ में जो है लंदन में किया था। किसने किया था? तो बार्कले, बाकरले, बाकरले यहाँ पर किया था उन्नीस सौ सड़सठ में। तो यहाँ पर समझ गए यह क्या है, बिना स्टाफ के कैश काउंटर है। यहाँ पर बिना स्टाफ के नकदी देने वाला है। आगे देखिए यहाँ पर क्या दिया है, तो यहाँ पर देखिए डेटा प्रोसेसिंग का अर्थ है, यहाँ पर डेटा प्रोसेसिंग का क्या अर्थ है यहाँ पर पूछ रहा है। तो डेटा का संग्रह करना, डेटा की कार्य प्रणाली, गणना कार्य। देखिए यहाँ पर आपने डेटा प्रोसेसिंग के बारे में भी पढ़ा है, तुरंत पढ़ा है, तो इसका आंसर आप दे सकते हैं। यहाँ पर देखिए डाटा का पहले यहाँ समझिए आप कि डाटा को उपयोगिता कैसे होता है। जैसे डाटा, डाटा का जो उपयोग होता है, जिसे भी डाटा का उपयोग होता है उस पर आधार पर विश्लेषण किया जाता है, तो उसी को डाटा प्रोसेसिंग कहते हैं। डाटा में सूचना निकालने के लिए हमें बहुत सारी क्रियाएँ करता है, जैसे कभी कभी जोड़ना घटाना पड़ता है, ये सब चीज़ें डाटा जो है न्यूमेरिक डाटा जो बताया मैं नंबर ऑफ डाटा के बारे में, तो ये सब डाटा प्रोसेसिंग में आता है। तो यहाँ पर आपका जो है सबसे मोस्ट यहाँ पर आपका जो है आंसर होगा वो ये वाला हो जाएगा, वाणिज्य उपयोग के लिए जानकारी तैयार करना है। गणना केवल यहाँ नहीं होगा, कंप्यूटर की कार्यप्रणाली नहीं होगा, यहाँ पर डेटा संग्रह नहीं होगा, यहाँ पर डेटा जो है प्रोसेसिंग का अर्थ क्या है यहाँ पर ये पूछ रहा है, ठीक है। तो प्रोसेसिंग का अर्थ यहाँ पर पूछ रहा है, मतलब यहाँ पर कुछ कार्य होगा, ठीक है, नॉट ओनली गणना, गणना करना नहीं। यहाँ पर आपका जो है पहले तो होगा जोड़ना घटाना, जैसे भी सभी प्रक्रियाओं के यहाँ पर डाटा का प्रोसेसिंग होता है, तो यहाँ पर ये वाला आपका राइट आंसर हो जाता है, ठीक है। अभी पढ़े भी आप यहाँ पर। आगे देखिए यहाँ पर दिया है सीपीयू का वह भाग जो अन्य सभी कंप्यूटर कंपोनेंट की गतिविधियों को कोऑर्डिनेट करता है वह कौन है, यहाँ पर पूछ रहा है, ठीक है। यहाँ पर सीपीयू का वह भाग जो पूछ रहा है यहाँ पर क्या होगा, मदरबोर्ड होगा या फिर कोऑर्डिनेशन बोर्ड होगा, कंट्रोल यूनिट होगा, एलयू होगा, क्या होगा राइट आंसर है बताने का प्रयास करें। तो देखिए यहाँ पर कंट्रोल यूनिट या फिर सीपीयू ये सब जानते हैं आप। तो यहाँ पर सीपीयू का वह भाग जो अन्य सभी कंप्यूटर को कंपोनेंट और गतिविधियों को कोऑर्डिनेट कर सकते हैं, तो यहाँ पर आपका जो है कंट्रोल यूनिट आपका करेक्ट हो जाता है, ठीक है, कंट्रोल यूनिट करेक्ट हो जाता है। कंट्रोल यूनिट जो होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट यानी सीपीयू का एक पार्ट होता है, ठीक है, जो कि नियंत्रण इकाई कहते हैं इसको, नियंत्रण इकाई, कंट्रोल मतलब नियंत्रण यूनिट यहाँ पर कहा जाता है। ये सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट यानी सीपीयू में यह के यह काम करती है, यहाँ पर ये वाला आपका राइट आंसर हो जाता है। आगे देखिए यहाँ पर लिखा है डेटाबेस में डैश फील्ड गणना करने के लिए प्रयुक्त नंबर स्टोर करते हैं। यहाँ पर देखिए ने, नेक्स्ट नेक्स्ट है, की है, अल्फा न्यूमेरिक अभी जो बताया मैं, न्यूमेरिक अभी जो हम लोग पढ़े थे इसमें क्या होगा राइट आंसर यहाँ पर बताने का प्रयास कीजिए। डेटाबेस में यहाँ पर देखिए फील्ड दिया है, गणना करने के लिए प्रयुक्त नंबर स्टोर बोल रहा है। नंबर जहाँ पर आएगा वो न्यूमेरिक हो जाएगा, जानते हैं आप, नंबर जहाँ पर आएगा वो क्या होगा, न्यूमेरिक हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका न्यूमेरिक ये आपका करेक्ट हो जाता है, इजी है न्यूमेरिक। डाटाबेस में न्यूमेरिकल फील्ड जो होता है जहाँ पर गणना के लिए क्या करते हैं, नंबर को स्टोर करते हैं, ठीक है, नंबर को क्या करते हैं, स्टोर करते हैं। और इसी तरह से डेटा में जीरो से लेकर जीरो से नौ तक क्या होता है, नौ तक का प्रयोग किया जाता है। जैसे अभी मैंने पढ़ा था, क्या पढ़े थे, तो कर्मचारियों का वेतन, परीक्षा में वेतन प्राप्त अंक होता है, जनगणना, रोल नंबर, इस प्रकार के अंकगणितीय सवाल होते हैं, संख्याएं होती है, तो वहाँ पर न्यूमेरिक आपका करेक्ट हो जाता है। आगे दिया है कंप्यूटर में जाने वाले डेटा को डैश कहते हैं। कंप्यूटर में जाने वाले, कंप्यूटर के जो जाने वाले अंदर डाल रहे हैं वो क्या कहलाता है, तो मैंने बताया था कि जैसे हम कंप्यूटर में कोई भी निर्देश देते हैं, डायरेक्शन देते हैं, तो वो क्या कहलाता है, वो इनपुट कहलाता है। जैसे हम कोई भी टाइपिंग कमांड देते हैं, हम टाइप करते हैं, तो that is called input device, ठीक है, इनपुट डिवाइस यहाँ पर कहेंगे तो इनपुट कहेंगे उसे। कंप्यूटर को यहाँ पर आपका जो है इनपुट कहेंगे तो यहाँ पर आपका इनपुट करेक्ट हो जाता है, ठीक है। इनपुट डिवाइस क्या हो जाता है, यहाँ पर राइट आंसर इनपुट डिवाइस हो जाता है, ठीक है। तो वैसे इकाई जो होता है क्या कहता है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट में जो पल्स में प्रवाहित करते हैं, मैंने जैसे बताया, जैसा कि आप एटीएम में जब हम पैसे निकासी करते हैं तो हम क्या करते हैं, पिन नंबर डालते हैं, ठीक है। जो कीपैड दिया रहता है वहाँ पर हम पिन नंबर डालते हैं तो वो क्या कहलाता है, वो इनपुट कहलाता है, ठीक है। यहाँ पर समझ गए, ये राइट आंसर हो जाता है। आगे दिया है देखिए, इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण डैश द्वारा किया जाता है। यहाँ पर रूपांतरण पूछा जा रहा है तो क्या होगा, यहाँ पर समझने का प्रयास कीजिए। देखिए पेरिफेरल्स यहाँ पर दिया है, मेमोरी दिया है, स्टोरेज दिया है, सीपीयू दिया है। क्या होगा राइट आंसर यहाँ बताने का प्रयास करें। देखिए इनपुट का आउटपुट में रूपांतर बोल रहा है, इनपुट जो हम डाले उसका आउटपुट में बदलना क्या कहलाता है, बहुत ही आसान। देखिए ये इनपुट और आउटपुट का जो सारा खेल होता है वो किसके अंदर होता है, तो वो सीपीयू के अंदर होता है, ठीक है। जो भी इनपुट आउटपुट है इसका सारा मसला जो है तो यहाँ पर ये जो इनपुट और आउटपुट का जो सारा खेल होता है वो सीपीयू के अंदर ही होता है। तो यहाँ पर आपका सीपीयू आपका करेक्ट हो जाता है, ठीक है। सीपीयू यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है। तो देखिए सीपीयू का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है, ठीक है। यह क्या होता है, इलेक्ट्रॉनिक माइक्रोचिप जो कि क्या करता है, डेटा को इंफॉर्मेशन में बदलने का प्रोसेस करता है। इसे कंप्यूटर का क्या करते हैं, ब्रेन कहा जाता है।
ठीक है, जो क्या करता है, कंप्यूटर के सिस्टम के सारे कार्यों को क्या करता है, नियंत्रित करता है, इनपुट को आउटपुट में रूपांतरित करता है और ये इनपुट यूनिट तथा आउटपुट यूनिट से मिलकर पूरा कंप्यूटर सिस्टम बनाता है। तो CPU is a very important of the computer है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है ऑफ द कंप्यूटर में। आगे देखिए, यहाँ पर आप समझने का प्रयास कीजिए कि कंप्यूटर क्या है। इलेक्ट्रॉनिक मशीन है, पावर मशीन है, मशीन मानव मशीन है या फिर डेटा आकलन है। क्या होगा राइट आंसर आप बताने का प्रयास करें। तो देखिए कंप्यूटर क्या है, कई लोग यहाँ पर सोचेंगे कंप्यूटर क्या है, मानव मशीन है, पावर मशीन है, डेटा कलेक्ट आकलन है। तो यहाँ पर वो सब गलत हो जाएगा। यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, तो होगा इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। कंप्यूटर क्या है, एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। तो कंप्यूटर एक मशीन है जो क्या करता है, जो भी हम डायरेक्शन देते हैं, निर्देश देते हैं, उसको संपादित करता है, उसको सेव करता है, उसको पर कार्य ऊपर करता है। तो यह इलेक्ट क्या है, इलेक्ट्रॉनिक यंत्र है जिसे बनाया गया है। जानकारी के साथ जो हमें जो है कंप्यूटर लैटिन शब्द में कंप्यूटर कंप्यूटर से लिया गया है। इसका अर्थ क्या होता है, कैलकुलेशन करना, गणना करना, ठीक है। तो यहाँ पर समझ गए, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा, तो होगा आपका जो है इलेक्ट्रॉनिक मशीन आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे दिया है कंप्यूटर की विशेषता या कार्य निम्न में से एक नहीं है, यहाँ पर पूछ रहा है। तो ये जो है यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, मैंने बताया था आप सबको कंप्यूटर के मुख्य चार भाग होते हैं, मतलब चार कार्य होते हैं। पहला क्या होता है, कार्य, क्या कार्य की बात कर रहे हैं, तो पहले डेटा कलेक्शन मैंने बताया था, डेटा संकलन। दूसरा डेटा संचयन बताया था जिसमें डेटा स्टोरेज करना था। तीसरा मैंने बताया था डाटा प्रोसेसिंग, जिसमें डाटा प्रोसेसिंग करना था, ठीक है। और जो चौथा बताया था मैं वो है आउटपुट, ठीक है, आउटपुट मैंने बताया था। तो ये चारों पॉइंट का आप ध्यान रखिएगा क्योंकि कंप्यूटर में ये पूछा जाएगा। तो यहाँ पर आपका देखिए ये चारों में से पूछा गया है सवाल, तो यहाँ पर पूछ रहा है कि कार्य निम्न में से एक नहीं है कंप्यूटर की विशेषता, तो वो है क्या होगा यहाँ पर, वो है डेटा आकलन। डेटा आकलन क्या होता है ये नहीं दिया है। देखिए यहाँ पर डेटा संकलन के बारे में जानते हैं हम, क्या होता है, ये डाटा कलेक्शन होता है। यहाँ पर डेटा संचरण का क्या होता है, यहाँ पर संचयन दिया है तो इसका मतलब डेटा स्टोरेज होता है। डेटा संसाधन मतलब डेटा प्रोसेसिंग। अब यहाँ पर डेटा क्या होना चाहिए, आउटपुट होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर डेटा आकलन है, इट मीन्स यह हमारा ये वाला राइट आंसर हो जाता है, इसी में हमारा मिस्टेक है, यहाँ पर ये राइट आंसर हो जाता है। तो ये क्वेश्चन था आप सबके लिए, उम्मीद है कि सारी चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। इससे भी बड़े-बड़े क्लासेस और क्वेश्चन लाया जाएगा आप सबके लिए। तो यदि आपको अच्छा लगता है, पसंद आता है तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा, आप लोग बताइएगा किस प्रकार से आपको चाहिए। टेलीग्राम पर जुड़िएगा और गूगल में ज़रूर सर्च कीजिएगा Vickey Study डॉट इन, वहाँ पर जाकर आप सारी चीज़ें पीडीएफ भी ले सकते हैं और इसका पूरा प्रोसेस वहाँ पर बताया गया है किस प्रकार से आप सवालों को हल कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।